प्रिश्प संख्या 81, रजनी, मध्य वर्गिय परिवार के फ्लैट का एक कमरा, एक महिला रसोई में व्यस्थ है, घंटी बजती है, बाई दर्वाजा खोलती है, रजनी का प्रवेश, रजनी, लीला बेन कहां हो, बाजार नहीं चलना क्या, लीला, रसोई में से हाथ पोचत हुई निकलती है, चलना तो था, पर इस समय तो अमित आ रहा होगा अपना रिजल्ट लेकर, आज उसका रिजल्ट निकल रहा है न, चेहरे पर खुशी का भाव, रजनी, अरे वा, तब तो मैं मिठाई खा कर ही जाओंगी, अमित तो पढ़ने में इतना अच्छा है, कि फर देती हूँ, लीला, हसकर, नहीं नहीं, मैं तुम्हें अच्छी मिठाई ही खिलाऊंगी, मैंने पहले से ही मंगवा कर रखी है, हाँ, केसरीया रसमलाई, अमित को बहुत पसंद है न, रजनी, देखा, मुझे अपने घर में ही केसर की सुगंध आ गई, बाजार का तो मैं बहाना करके चली आई, वनना तुम तो मुझे काठ हिल देती हैं, लीला, कैसी बात करती हो, मैं एक बार काठ भी दूँ, लेकिन अमित, अपने मुह में डालने से पहले रसमलाई लेकर तुम्हारे फ्लैट में दौडता, मैं कोई भी चीज घर में बनाऊं या बाहर से हम लोग खा थोड़े ही सकते हैं, रजनी आउंटी तो हीरो है उसकी, दोनों खिल खिला कर हस्ती है, प्रिष्ट संख्या 82, रजनी, बहुत मेधावी बच्चा है अमित, तुम देखना तो आगे जाकर क्या बनता है, लीला, बस सब तुम्हारा ही आशिरवाद है, फिर रजनी, रोज की तरह भारी बस्ते की जगा एक हलका सा थैला है, रजनी, अमित को बाहों में भरने के लिए दोनों बाहें फैलाते हुए आगे बढ़ती है, अमित का चेरा उत्रा हुआ है, पर दोनों में से अभी तक उस पर किसी का ध्यान नहीं गया, अमित आशु भरी आ लो लो देखो, क्या हुआ है मेरे रिजल्ट का, मैंने कितना कहा था कि मैस में भी मेरी ट्यूशन दगवा दीजिये, वरना मेरा रिजल्ट बिगड़ जाएगा, बस वही हुआ, मैस में ही तो पूरे नंबर आ सकते हैं, रिजल्ट बन बिगड़ सकता है, रिपोर्ट रजन तुने फिर से किया था अपना सारा पेपर, सब तो ठीक था, तेरे पापा ने नहीं कहा था, कि 4-5 नंबर भले ही काट लें, सफाई वफाई के, पर 95 तो तेरे पक्के हैं, रिजनी, रिपोर्ट देखते हुए, पर मिले तो कुल 72 ही हैं, फिर दूसरे विशयों के नंबर भ कम मैस में ही, अमित गुश से और दुख से, कम तो होंगे ही, ट्यूशन नहीं लेने से मिलते हैं कहीं अच्छे नंबर, सर तो बार-बार कहते थे कि ट्यूशन कर लो, ट्यूशन कर लो, वरना बाद में फिर मत रो ना, रो पढ़ता है, प्रिष्ट संख्या तिरासी, लीला अपराधी की तरह सफाई देते हुए, तुझे अंग्रेजी को लेकर थोड़ी परेशानी थी, सो अंग्रेजी में करवा दी थी ट्यूशन, अब दो-दो विश्यों की ट्यूशन, फिर लंबी चौड़ी फीस, बेटे, अपनी आर्थिक मजबूरी की बात कुछ शब्दों से नहीं, चेरे से व्यक्त करती है, पर ये तो अंधेरी हुआ कि सारा पेपर ठीक हो, फिर भी नंबर काट लो, रजनी की भावों में एका एक बल पड़ जाते हैं, वह रोते हुए अमित को खीच कर अपने पास सटा लेती है, रो मत, उसके आंसु पोच्छते हुए, अमित रोएगा नहीं, समझे, मैं जो पूछती हूँ, उसका जवाब देना, बस, कुछ देर रुक कर, तुझे अच्छी तरह याद है कि तुने पूरा पेपर ठीक किया था, अमित स्विकृती में सिर हिलाता है, पापा के पास दुबारा पेपर करने से पहले, दोस्तों से या कि जिनी, मैट्स के सर कौन है, मिस्टर पाठक, कितने लड़के ट्यूशन लेते हैं उनसे, अमित, 22, साल के शुरू में तो आठ लेते थे, फिर पहले टर्मिनल के बाद से 15 हो गए थे, हाफ एरली के बाद साथ लड़कों ने और लेना शुरू कर दिया, मुझसे तो तभी से कह रहे थे, लीला, हाफ एरली में तो इसके 96 नंबर आये थे, इसी ने बताया था कि क्लास में सबसे ज्यादा हैं, रजनी, उसके बाद भी कहते थे कि ट्यूशन लो, अमित, हाँ, कॉपी लोटाते हुए कहा था कि तुमने किया तो अच्छा है पर यह हाफ एरली है, बहु साथ लड़कों ने तो शुरू भी कर दिया था, पर मैंने जब मम्मी पापा से कहा, तो हमेशा बस एक ही जबाब, मम्मी की नकल उतारती है, मैस में तो तू वैसे ही बहुत अच्छा है, क्या करेगा ट्यूशन लेकर, देख लिया आब, सिक्स पोजिशन आई है मेरी, जो आज तक कभी नहीं आई थी, अमित की आखों से फिर आशू टपक पड़ते हैं, रजनी डाटते हुए, फिर आशू, जानता नहीं, रोने वाले बच्चे रजनी आँटी को बिल्कुल पसंद नहीं है, मम्मी ने बिल्कुल ठीक ही कहा, और ठीक ही किया, जिस विशे में कहें, तो लेनी ही होती है, वरना तो नंबर कम हो ही जाते हैं, रजनी, पेपर अच्छा करो, तब भी नंबर कम हो जाते हैं, अमित, हाँ, कितना भी अच्छा करो, फिर भी कम हो जाते हैं, जैसे मेरे होगे, रजनी, यानी कि अच्छा पेपर करने पर भी कम आते हैं, सर से जाकर लड़। अमित इस भाव से सर हिलाता है मानो कितनी बेकार की बात कर रही है रजनी अंटी। लीला दो गिलासों में शिकनजी बना कर लाती है अमित लेने के लिए हाथ नहीं बढ़ाता तो रजनी घुड़कती है। चलो पियो शिकनजी। देखते नहीं चेहरा कैसा पसीने पसीने हो रहा है दोनों शिकनजी पीने लगते हैं इस दोरान रजनी कुछ सोच रही है शिकनजी खत्म करके कल आप नौ बजे तयार रही हैं अमित साब आपके स्कूल चलना है अमित अमित एक्दम डर जाता है कल से तो छुटी है पर आप अगर स्कूल जाकर कुछ कहेंगी तो सर मुझसे बहुत गुसा हो जाएंगे वहां मज जाए प्लीज प्लीज वहां बिलकुल मज जाए लीला प्रिष्ट संख्या पचासी लीला हाँ रजनी तुम कुछ करोगी कहोगी तो अगले साल कहीं और ज्यादा परिशान ना करें इसे अब जब रहना इसी स्कूल में है तो इन लोगों से जगड़ा रजनी बात को बीच में ही काट कर गुसे से यानि कि वे लोग जो भी जुल्म जादती करें हम लोग चुपचा बरदास्त करते जाएं सही बात कहने में डर लग रहा है तुझे तेरी मा को अरे जब बच्चे ने सारा पेपर ठीक किया है तो हम कॉपी देखने की मांग तो कर ही सकते हैं पता तो लगे कि आखिर किस बात के नंबर काटे हैं अमित जुझला कर बता तो दिया अंटी आप भी रजनी गुस्से से ठीक है तो अब बैठकर रो तुम मा बेटे दोनों दंदनाती निकल जाती है दोनों के चेरे पर एक असहाय सा भाव लीला अब यह रजनी कोई और मुसीवत खड़ी ना करे स्कूल के हेडमास्टर का कमरा बड़ी सी टेबल दिवार के सहरे काच की अलमारी में बच्चों द्वारा जीते हुए कप और शील्ड्स जमे हुए रखे हैं दिवार पर कुछ नेताओं की तस्वीरें एक बड़ा सा मैप लटका है एक स्कूल के हेडमास्टर के कमरे का वातवरन तयार किया जाए हेडमास्टर काम में ब्यस्त है चपरासी बड़े अदब से एक चिट लाकर रखता है हेडमास्टर कुछ खशन उसे देखता रहता है हेडमास्टर बुलाओ रजनी का प्रवेश नमस्कार करती है Headmaster, बैठिए कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ रजनी, मैं 7th क्लास के अमिट सक्सेना की मैट्स की कॉपी देखना चाहती हूँ Headmaster के चेरे पर ऐसा भाव जैसे वैं कुछ समझा ना हो Yearly exams की, कल ही जिसका result निकला है पिष्ट संख्या 86, Headmaster Sorry Madam, Yearly exams की कॉपीयां तो हम लोग नहीं दिखाते हैं रजनी, जानती हूँ मैं लेकिन बात ये है कि अमिट ने मैट्स का पूरा पेपर ठीक किया था लेकिन इसे कुल 72 नमबर ही मिले कॉपी देखकर सिर्फ ये जाना चाहती हूँ कि अमिट को अपने बारे में कुछ गलत फहमी हो गई थी या गलती examiner की है Headmaster, सारी बात को बहुत हलके ढंक से लेते हुए आप भी कमाल करती हैं बच्चे ने कहा और आपने माल लिया अरे हर बच्चा घर जाकर यही कहता है कि उसने पेपर में बहुत अच्छा किया है और उसे बहुत अच्छे नमबर मिलेंगे अगर हम इसी तरह कापियां दिखाने लग जाएं तो यहां तो parents की भीड लगी रहे सारे समय इसी लिए तो yearly exams की कप यहां ना दिखाने का नियम बनाया गया है स्कूलों में रजनी अपने गुस्से पर काभू पाते हुए देखिए आप चाहें तो अमित का पूरा result देख सकते हैं मैट्स में हमेशा cent percent नमबर लेता रहा है इस साल भी उसने पूरा paper ठी किया है तैश आही जाता है कॉपी देखकर मैं सिर्फ यह जाना चाहती हूँ कि नमबर आखिर कटे किस बात के हैं headmaster आप बहस करके बेकार ही अपना और मेरा समय बरबाद कर रही है मैंने कह दिया ना कि इन कौपियों को दिखाने का नियम नहीं है और मैं नियम नहीं तोड़ूँगा नियम? यानि कि आपका स्कूल बहुत नियम से चलता है headmaster, गुस्टे से what do you mean? I mean what I say नियम का जरा भी खयाल होता तो इस तरह की हरकते नहीं होती स्कूल में कोई बच्चा बहुत अच्छा है किसी विशे में फिर भी उसे मजबूर किया जाता है कि वे ट्यूशन ले ये कौन सा नियम है आपके स्कूल का? प्रिश्ट संख्या 87 देखिए ये टीचर्स और स्टूडेंट्स का अपना असली मामला है वो पढ़ने जाते हैं और वो पढ़ाते हैं इसमें बीच में स्कूल आता है ना स्कूल के नियम इस बारे में हम क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते आप तो मेहरबानी करके ये कुर्सी छोड़ दीजिए क्योंकि यहां पर कुछ कर सकने वाला आदमी ही चाहिए जो ट्यूशन के नाम पर चलने वाली धानलियों को रोक सके मासूम और बेगुना बच्चों को ऐसे टीचर्स के शिकंजे से बचा सके जो ट्यूशन ना लेने पर बच्चों के नमबर काट लेते हैं और आप हैं कि कॉपियां ना दिखाने के नियम में उनके सारे गुना को ढख देते हैं विल्यू प्लीज गेट आउट फ्रम दिस रूम चपरासी दौरता हुआ चपरासी आता है में साहब को बाहर ले जाओ मुझे बाहर करने की जरूरत नहीं बाहर कीजिए उन सब टीचर्स को जिन्होंने आपकी नाक के नीचे ट्यूशन का ये घिनोना रैकेट चला रखा है पर आप तो कुछ कर नहीं सकते इसलिए अब मुझे ही कुछ करना होगा और मैं करूंगी देखेगा आप तम तमाती हुई निकल जाती है हेडमास्टर चपरासी पर ही बिगड़ पड़ता है जाने किस-किस को भेज देते हो भीतर मैंने तो आपको स्लिप लाकर दी थी साहब हेडमास्टर गुस्से में स्लिप की चिंदी-चिंदी करके फेंग देता है कुछ इस भाव से मानो रजनी की ही चिंदियां बिखेर रहा हो द्रिश्य समाप्त नया द्रिश्य रजनी का फ्लैट शाम का समय घंटी बजती है रजनी आकर दर्वाजा खोलती है पती का प्रवेश उसके हाथ से ब्रीफ केस लेती है प्रिश्य संख्या 88 पती जूते खोलते वे तुम आज दिन में कहीं बाहर गए थी क्या तुम्हें कैसे मालू फोन किया था एक फाइल रह गए थी सोचा चपरासी को भेज कर मगवा दूँ पर कोई घर में हो तब न पती के चेहरे पर खीज भरा गुस्ता पुता हुआ है तुम फाइल भूल गए और जिसके बारे में मुझे पता भी नहीं पर फिर भी उसके लिए मुझे घर बैठना चाहिए ये कौन सी बात होई पती जरा शान्त होती वे अच्छा अच्छा गई कहां थी रजनी एक स्कूल का नाम लेती है पती स्कूल का नाम दो राता है तुम क्या करने गई थी वहाँ रजनी गदगदभाव से पहले चाय ले आऊ फिर बताती हूँ कैमरा रजनी के साथ किचन में गुनगुनाते हुए रजनी खाने का भी कुछ बना रही है लगता है जो कुछ करके आई उससे बहुत प्रसंद है द्रिश्य फिर बाहर के कमरे में नाश्ते की प्लेट काफी खाली हो चुकी है जिससे लगे कि रजनी सारी बात बता चुकी है रजनी बोलती बंद कर दी हेड मास्टर साहब की जवाब देते नहीं बना तो चिलाने लगे पर मैं क्या छोडने वाली हूँ इस बात को अच्छा मास्टर लोग ट्यूशन करते हैं या धंदा करते हैं पर तुम्हें अभी बैठे बिठाए इससे क्या परेशानी होगी तुम्हारा बेटा तो अभी पढ़ने नहीं जा रहा है ना रजनी एकदम भड़क जाती है यानि कि मेरा बेटा जाये तभी आवाज उठाने चाहिए अमित के लिए नहीं उठाने चाहिए और जो इतने इतने बच्चे इसका शिकार हो रहे है उनके लिए नहीं उठाने चाहिए सब कुछ जानने के बाद भी नहीं उठाने चाहिए अरे ठेका ले रखा है तुमने सारी दुनिया का पिष्ट संख्या नमासी रजनी देखो तुम मुझे फिर घुसा दिला रहे हो रवी गलती करने वाला तो है ही गुनागार पर उसे बरदास करने वाला भी कम गुनागार नहीं होता जैसे लीला बेन और कांती भाई और हजारों हजारों माबाप लेकिन सबसे बड़ा गुनागार तो वे है जो चारों तरफ अन्याय, अत्याचार और तरह तरह की धांदलियों को देखकर भी चुप बैठा रहता है जैसे तुम हमें क्या करना है हमने कोई ठेका ले रखा है दुनिया का माई फुट उठकर बीतर जाने लगती है जाते जाते मुड़कर तुम जैसे लोगों की कारण ही तो इस देश में कुछ नहीं होता हो भी नहीं सकता बीतर चली जाती है अरे चाहा दिया सूली पर द्रिश्य समाप्त नया द्रिश्य डिरेक्टर ओफ एजुकेशन के ओफिस का बाहरी कक्ष कमरे के बाहर उसके नाम और पद की तख्ती लगी है साथ ही मिलने का समय भी लिखा है एक स्टूर पर चपरासी बैठा है सामने की मेज पर रजनी और तीन चार लोग और बैठे हैं प्रतिक्षारत रजनी के चेहरे से बेचेनी तपक रही है बार बार घड़ी देखती है मिलने का समय समाप्त होता जा रहा है रजनी चपरासी से कितनी दिर और बैठना होगा हम क्या बोलेगा जब साहब घंटी मारेगा बुलाएगा तभी तो ले जाएगा बहुत बिजी रहता न साहब रजनी अपने में ही गुनगुनाते हुए ये तो लोगों से मिलने का समय है न जाने किसमे बिजी बनकर बैठ जाते है चपरासी दूसरी तरफ देखने लगता है कैमरा ओफिस के अंदर चला जाता है साहब मेज पर पेपर वेट घुमा रहे है फिश्ट संख्या नब्वे फिर घड़ी देखता है फिर घुमाने लगता है बाहर एक आदमी आता है अपने नाम का स्लिप के नीचे पांच रुपिये का एक नोट रख कर देता है और चपरासी का कंधा थप थप आता है चपरासी हस कर भीतर जाता है लोटकर उस आदमी को तुरंत अपने साथ ले जाता है रजनी के चेहरे पर तनाओ घूर कर चपरासी को देखती है थोड़ी देर में आदमी बाहर निकलता है रजनी उठकर दंदनाती हुई भीतर जाने लगती है चपरासी अरे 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 किधर कुछ आता अभी घंटी बजा क्या घंटी तो मिलने का समय खत्मोने तक बजेगी भी नहीं दर्वाजा धकेल कर भीतर चली जाती है चपरासी अरे कैसी आउरत है सुन अतीज नहीं वहाँ बैठे दो-तीन लोग हसने लगते हैं द्रिश्य कमरे के भीतर निदेशक कुरसी की पीट से टिक कर सिगरेट पी रहा है रजनी को देखकर आश्चरे से निदेशक आपको स्लिप भेज कर भीतर आना चाहिए था ना स्लिप तो घंटे भर से आपके चपरासी की जिब में पड़ी है और शाय दो-चार दिन चक्कर लगवाने तक पड़ी ही रहेगी क्या कह रहे हैं आप तो क्या ये सीधी साफ सी बात भी मुझे समझानी होगी आपको खेर अभी छोड़िये इस बात को इस समय मैं आपके पास किसी तूसरे काम से ही आई हूँ निदेशक के चेहरे पर रजनी को लेकर एक आश्चरे मिश्रित कौतुहल का भाव उभरता है निदेशक कहिए देखिए मैं स्कूलों विशेशकर प्राइवेट स्कूलों और बोर्ड के आपसी रिलेशन्स के बारे में कुछ जानकारी इकठा कर रही हूँ कोई रिसेर्च प्रोजेक्ट है क्या? वेरी इंटरेस्टिंग सबजेक्ट बस कुछ ऐसा ही समझ लीजिए जी प्रिश्प संख्या 91 निदेशक कहिए आप क्या जानना चाहती है रजनी जिन प्राइवेट स्कूलों को आप रिकगनाईज कर लेते हैं बोर्ड उन्हें शायद 90 प्रतिशत ग्रांट देता है निदेशक जरा गर्ब से जी हां देता है बोर्ड का काम ही यह है कि शिक्षा के प्रचार प्रसार में जितना भी हो सके सहयोग करे जब इतनी बड़ी एड देते हैं तो आपका कोई कंट्रोल भी रहता होगा स्कूलों पर निदेशक ऑफ कोर्स बोर्ड के बहुत से ऐसे नियम है जो स्कूलों को मानने होते हैं और स्कूल मानते हैं सिलिबस बोर्ड बनाता है फाइनल इयर के एक्जाम बोर्ड कंड़क्ट करता है स्कूलों में आजकल प्राइवेट टूशन्स का जो सिलसिला चला हुआ है ट्यूशन्स क्या बच्चों को लूटने का जो धंदा चला हुआ है उसके बारे में आपका बोर्ड क्या करता है निदेशक बड़े से हजबाव से इसमें धंदे की क्या बात है जब किसी का बच्चा कमजोर होता है तभी उसके माबाब ट्यूशन लगवाते है अगर लगे कि कोई टीचर लूट रहा है तो उस टीचर से ना ले ट्यूशन किसी और के पास चले जाएं वह कोई मजबूरी तो है नहीं बच्चा कमजोर नहीं होश्यार है बहुत होश्यार उसके बावजूद उसका टीचर लगातार उसे कोच्टा रहता है कि वे ट्यूशन ले, वे ट्यूशन ले, वरना पश्ता आएगा, लेकिन बच्चे के माबाप को जरूरी नहीं लगता, और वे नहीं लगवाते, जानते हैं क्या हुआ, मैच्स का पूरा पेपर ठीक करने के बावजूद, उसे कुल 72 नंबर मिलते हैं जानते हैं क्यों? क्योंकि उसने टीचर के बार-बार कहने पर भी ट्यूशन नहीं ली ओ, प्रिष्ट संख्या बानवे निदेशक Very sad हेड मास्टर को एक्शन लेना चाहिए ऐसे टीचर के खिलाफ क्या हो, आप कहते हैं कि हेड मास्टर को एक्शन लेना चाहिए हेड मास्टर कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता तब करेगा कौन मैं पूछती हूँ कि ट्यूशन के नाम पर चलने वाले इस घिनोने रैकेट को तोड़ने के लिए दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए आपको आपके बोर्ड को चेहरा तम तम आ जाता है निदेशक लेकिन हमारे पास तो आज तक किसी पैरेंट से इस तरह की कोई शिकायत नहीं आई यानि कि शिकायत आने पर ही आप इस बारे में कुछ सोच सकते हैं वैसे शिक्षा के नाम पर दिन दहाड़े चलने वाली इस दुकानदारी की आपके बहुत ही विंग्यात मखधंग से आपके बोर्ड अफ एजुकेशन को कोई जनकारी ही नहीं, कोई चिंता ही नहीं अरे कैसी बात करती हैं आप, इतने important matters रहते हैं हम लोग के पास प्रणाली के छेदों को तो रोकिये, वरना बच्चों के भविशे के साथ-साथ आपकी नई शिक्षा प्रणाली भी छनकर गड़े में चली जाएगी निदेशक थोड़े गुसे के साथ आप ही पहली महिला हैं, और हो सकता है कि आखरी भी हो, हाँ, जो इस तरह की शिकायत लेकर आई है तो ठीक है, फिर आपके पास शिकायत का धेर ही लगवा कर रहूँगी जटके से उठकर बाहर चली जाती है, निदेशक देखता रहता है, फिर कंधे उचका देता है अब मौन्टाज में कुछ द्रिश्य दिखाये जाएं, रजनी फोन कर रही है, मेज पर कुछ पत्र रखे हैं, और रजनी एक रजिस्टर में उनके नाम पते उतार रही है प्रिश्ट संक्या तिर्यानवे साथ में एक दो महिलाएं और भी हैं, फिर एक के बाद एक तीन चार घरों से माबाप से मिल रही है, उन्हें समझा रही है, साथ में लीला बेन और तीन चार महिलाएं और भी हैं दृष्य समाप्त किसी अख़बार का दफ्तर कमरे में संपादक बैठे हैं और तीन चार स्त्रियों के साथ रजनी बैठी है आपने तो इसे बाकाइदा एक आंदोरन का रूप ही दे दिया बहुत अच्छा किया इसके बिना यहां चीजें बदलती भी तो नहीं है शिक्षा के एक शेत्र में फैली इस दुकान दारी को तो बंद होना ही चाहिए रजनी एक आएक जोश में आकर आप भी महसूस करते हैं ना ऐसा तो फिर साथ दीजिये हमारा अख़वार यदि किसी इशू को उठा ले और लगातार उस पर चोट करता रहे फिर वह थोड़े से लोगों की बात नहीं रह जाती सब की बात बन जाती है मिल्कुल ठीक आँख मून कर नहीं रह सकता फिर कोई उससे आप सोचिए जरा अगर इसके खिलाफ कोई नियम बनता है तो कितने पेरेंट्स को रहात मिलेगी कितने बच्चों को आप हविश्य सुधर जाएगा उन्हें अपनी महिनत का फल मिलेगा माबाप के पैसे का नहीं शिक्षा के नाम पर बच्पन से ही उनके दिमाग में यह तो नहीं भरेगा कि पैसा ही सब कुछ है बस बस मैं समझ गया आपकी सारी तकलीफ आपका सारा गुस्सा तो फिर दीजे हमारा साथ उठाए इस इशू को लगतार लिखिये और दुआधार लिखिये प्रिश्ट संख्या 94 संपादक इसमें आप अखबार वालों को अपने साथ ही पाएंगी अमित के उदाहरन से आपकी सारी बात मैंने नोट कर ली है एक अच्छा सा राइट अप तयार करके PTI के द्वारा मैं एक साथ फ्लैश करवाता हूँ एक काम और कीजिए 25 तारीक को हम लोग पैरेंट्स की एक मीटिंग कर रहे हैं राइट अप के साथ इसकी सूचना भी दे दीजिए तो सब लोगों तक खबर पहुँच जाएगी व्यक्तिकत तोर पर तो हम मुश्किल से 100-100-100 लोगों तक संपर्क कर सकते हैं वो भी राद दिन भाग दोड करके अधिक से अधिक लोगों के आने के आगरे के साथ सूचना दीजिए ये हुई ना बात द्रिश्य समाप्त नया द्रिश्य मीटिंग का स्थान बाहर कपड़े का बैनर लगा हुआ है बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं और भीतर जा रहे हैं लोग खुश है लोगों में जोश है विरोध और विद्रोह का पुरा महाल बना हुआ है द्रिश्य कट कर अंदर जाता है हॉल भरा हुआ है एक और प्रेस्वाले बैठे हैं इसे बाकाइदा फोकस करना है एक महिला माईक पर से उतर कर नीचे आती है हॉल में तालियों की गड़गडा हट अब मंच पर से उठकर रजनी माईक पर आती है पहली पंक्ती में रजनी के पती भी बैठे हैं बहनों और भाईयो इतनी बड़ी संख्या में आपकी उपस्थिती और जोशी बता रहा है कि अब हमारी मंजिल दूर नहीं इन दो महिनों में लोगों से मिलने पर इस समस्या के कई पहलू हमारे सामने आए कुछ अभी आप लोगों ने भी सुने ये भी सामने आया कि बहुत से बच्चों के लिए ट्यूशन जरूरी भी है माएं इस लायक नहीं होती कि अपने बच्चों को पढ़ा सकें और पिता जरा रुक कर जैसे वे घर के और किसी काम में जरा भी मदद नहीं करते बच्चों को भी नहीं पढ़ाते प्रिष्ट संख्या 95 तब कमजोर बच्चों के लिए ट्यूशन जरूरी भी हो जाती है बड़ा अच्छा लगा जब टीचर्स की ओर से भी एक प्रतिनी दिने आकर बताया कि कई प्राइवेट स्कूलों में तो उन्हें इतनी कम तनख्वा मिलती है कि ट्यूशन ना करें तो उनका गुजारा ही ना हो कई जगा तो ऐसा भी है कि कम तनख्वाल देकर ज्यादा पर दस्थखत करवाई जाते हैं ऐसे टीचर्स से मेरा अनुरोध है कि वे संगठित होकर एक आंदोलन चलाएं और इस अन्याय का परदा फाश करें इसलिए अब हम अपनी समस्या से जुड़ी सारी बातों को नजर में रखते हुए ही बोर्ड के सामने ये प्रस्ताव रखेंगे ऐसा नियम बनाएं कि कोई भी टीचर अपने ही स्कूल के छात्रों का ट्यूशन नहीं करेगा ऐस सिस्तिती में बच्चों के साथ जोर जबरदस्ती करने उनके नमबर काटने की गंदी हरकतें अपने आप बंध हो जाएंगी साथ ही ये भी हो कि इस नियम को तोड़ने वाले टीचर्स के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाएगी अब आप लोग अपनी राय दीजिए सारा हॉल एप्रूब्ड की आवाजों और तालियों की गड़गड़ाहट से गूँज उठता है द्रिश्य समाप्त नया द्रिश्य रजनी का फ्लेट सवेरे का समय कमरे में पती अख़बार पढ़ रहा है पहला प्रिश्ट पलटते ही रजनी की तस्वीर दिखाई देती है जल्दी जल्दी पढ़ता है फिर एकदम चिलाता है पती अरे रजनी रजनी अरे सुनो तो बोर्ड ने तुम लोगों का प्रस्ताव जियों कातियों सुईकार कर लिया रजनी भीतर से दोड़ती हुई आती है अख़वार छीन कर जल्दी जल्दी पढ़ती है चेहरे पर संतोश, प्रसन्दा और गर्व का भाव प्रिश्ट संख्या 96 रजनी तो मान लिया गया हमारा प्रस्ताव बिल्कुल जैसा कात ऐसा और बन गया ये नियम मैं तो कहती हूँ कि अगर डटकर मुकाबला किया जाए तो कौन सा ऐसा अन्याय है जिसकी धजिया ना भिखेरी जा सकती है पती मुख दुभाव से उसे देखते हुए रजनी इतराते हुए दो महीने तक लगतार मेरी धजिया भिखेरने के बाद लीला बेन, कांती भाई और अमित का प्रवेश उस दिन तुमारी जो रसमलाई रह गई वो आज खाओ और सबकी और सबके हिस्से की तुम ही खाओ अमित दोड़ कर अपने हाथ से उसे रसमलाई खिलाने जाता है पर रजनी उसे अमित के मुह में ही डाल देती है सब हस्ते हैं, हसी के साथ ही धीरे धीरे द्रिश्य समाप्थ होता है अभ्यास पाठ के साथ प्रिष्ट संख्या सत्तानवे अभ्यास पाठ के साथ एक रजनी ने अमित के मुद्दे को गंभीरता से ले लिया क्योंकि ख वह अमित से बहुत स्नी करती थी ख अमित उसकी मित्र लीला का बेटा था ग वह अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाने की सामर्थे रखती थी ग उसे अख़वार की सुर्खियों में आने का शौक था दो जब किसी का बच्चा कमजोर होता है तभी उसके माबाब ट्यूशन लगवाते हैं अगर लगे कि कोई टीचर लूट रहा है तो उस टीचर से ना ले ट्यूशन किसी और के पास चले जाएं ये कोई मजबूरी तो है नहीं बताएं कि यह समवाद आपको किस सीमा तक सही या गलत लगता है तरक दीजिए तीन तो एक और आंदोरन का मसला मिल गया फुसफुसा कर कही गई यह बात का किसने किस प्रसंग में कही खा इस से कहने वाले की किस मानसिक्ता का पता चलता है चार रजनी धारवाहिक की इस कड़ी की मुख्य समस्या क्या है क्या होता अगर क अमित का परचा सच्मुच खराब होता क् संपादक रजनी का साथ ना देता पाठ के आस-पास एक गलती करने वाला तो है ही गुनागार पर उसे बरदाश्ट करने वाला भी कम गुनागार नहीं होता इस समवाद के संदर्व में आप सबसे ज्यादा किसे और क्यों गुनागार मानते हैं दो, स्त्री के चरित्र की बनी बनाई धार्णा से रजनी का चेहरा किन मायनों में अलग है तीन, पाठ के अंत में मीटिंग के स्थान का विवरण कोश्टक में दिया गया है यदि इसी द्रिश्य को फिलमाया जाए तो आप काउन काउन से निर्देश देंगे चार, इस पटकथा में द्रिश्य संख्या का उलेख नहीं है मगर गिनिती करें तो साथ द्रिश्य हैं आप किस आधार पर इन द्रिश्यों को अलग करेंगे प्रिश्ट संख्या 98 भाशा की बात एक, निम्न लिखित वाक्यों के रेखांकित अंश में जो अर्थ निहित हैं उन्हें स्पष्ट करते हुए लिखिये का, वरना तुम तो मुझे काटी ही देती ख, अमिद जब तक तुम्हारे भोग नहीं लगा लेता हम लोग खा थोड़ ही सकते हैं ग, बस-बस मैं समझ गया कौड मिक्सिंग, कौड स्विचिंग एक, कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है क्या? वेरी इंट्रेस्टिंग सबजेक्ट उपर दिये गए समबाद में दो पंक्तियां है पहली पंक्ति में रेखांकित अंश हिंदी से अलग अंग्रेजी भाषा का है जबकि शेश हिंदी भाषा का है दूसरा वाक्य पूरी तरह अंग्रेजी में है हम बोलते समय कई बार एक ही वाक्य में दो भाषाओं यानी कोड का इस्तिमाल करते हैं यह code mixing कहलाता है जबकि एक भाषा में बोलते बोलते दूसरी भाषा का इस्तिमाल करना code switching कहलाता है पाठ में से code mixing और code switching के तीन-तीन उदाहरण चुनिए और हिंदी भाषा में रूपान तरण करके लिखिए पठकथा की दुनिया आपने दूरदर्शन या सिनेमा हॉल में अनेक चल्चित्र देखे होंगे परदे पर चीजें जिस सिलसिलेवा डंग से चलती हैं उसमें पठकथा का विशेश योगदान होता है पठकथा कई महत्रफून संके देती है जैसे कहानी या कथा समवादों की विशेवस्तू समवाद अदायगी का तरीका आसपास का वातवरण या दृष्य दृष्य का बदलना इस पुस्तक के अपने पसंदीदा पाठ के किसी एक अंश को पठकथा में रुपांतिरत कीजिए शब्द छवी Congratulations यानि बदाई हो, मुबारक हो Half yearly यानि चमाही, अर्दवार्शिक बेगुना यानि जिसका कोई गुनाह ना हो, निर्दोष प्रिष्ट संख्या निन्यानवे हिकारत यानि उपेक्षा Director of Education यानि शिक्षानिदेशक Recognize यानि मान्य Research Project यानि शोध परियोजना Conduct यानि संचालन सुन्ती इच नहीं अर्थात सुन्ती ही नहीं दखल अंदाजी यानि हस्तक्षेप Parent यानि अभिभावक Important matters यानि महत्वपून विशय बाकाइदा यानि काइदे के अनुसार Issue यानि मुद्दा Focus करना यानि ध्यान मिलाना Approved यानि सुईकृत Montage यानि द्रिश्य मीडिया Television में जब अलग द्रिश्यों या छवियों को एक साथ इकठा कर उसे संयोजित किया जाता है तो उसे Montage कहते हैं किया अलग कोड़ी कहते हैं मुद्यान ऌस रजकर यानि Mmm उसे संयों करता हैं